Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, जैसा कि मैं anatomy physiology के सभी टॉपिक को क्लियर कर रही हूँ स्टेप बाय स्टेप, जिसमें से आज मैं यकृत यानी लीवर के बारे में बता रही हूँ, जो एक सहायक पाचक ग्रंथि है। एंड इसके बारे में बताऊंगी कि यह लीवर क्या है और इसमें कौन-कौन सी वाहिकाएं पाई जाती हैं और यकृत से जो पित्त का स्राव होता है उसके अंतर्गत बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन का क्या कार्य है और क्या यह संचय करता है, किसका निर्माण करता है और हिपेरिन का निर्माण कैसे करता है, लीवर फेल कैसे हो जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में बात करूंगी। दोस्तों, जो आपके एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है वही टॉपिक इसमें रखे गए हैं। दोस्तों, यदि आप Physicaleducation के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, चाहे वो TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज पर बनाए जा चुके हैं, जिसे आप प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर। तो दोस्तों, यकृत यानी लीवर, यह जो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, यह उदर गुहा के दाहिने ऊपरी भाग में डायफ्राम पेशी के नीचे स्थित होती है। इसका ऊपरी भाग चिकना होता है। इसका रंग दोस्तों धूसर मैरून कलर का होता है। इसका वजन जो होता है डेढ़ से दो केजी का होता है। इसके चारों ओर पेटेनियम झिल्ली होती है, जिससे चारों तरफ से ढका होता है। यकृत के दो भाग होते हैं, बायां भाग तथा दायां खंड। अग्रभाग पर एक स्नायु यानी कि लिगामेंट होता है, जिसे फैल्सीफॉर्म कहते हैं। यही फिलामेंट यकृत को दाएं व बाएं खंडों में बांटता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। और इसका अग्र पृष्ठ उत्तल होता है और निम्न पृष्ठ यानी अंदर वाला भाग अनियमित व असमतल होता है, यानी कि वाहिकाओं का प्रवेश व विकास इसी पृष्ठ पर होता है, निम्न पृष्ठ पर। जैसे कि दोस्तों, यकृत की वाहिकाएं कौन-कौन सी है, यानी कि नलिकाएं कौन-कौन सी होती हैं जिससे वह सभी चीजों का आदान प्रदान करता है। जैसे कि इसमें चार वाहिकाएं पाई जाती हैं, यकृत धमनी यानी कि हिपैटिक आर्टरी, दूसरा प्रतिहारणी शिरा यानी कि पोर्टल वेन, तीसरा यकृत शिरा यानी हिपैटिक वेन। या दोस्तों, जैसा कि हिपैटिक वेन जो है वह यकृत और छोटी आंत को जोड़ता है, जिसके सहारे छोटी आंत से जितने भी पोषक तत्वों का अवशोषण होता है हिपेटिक वेन के रास्ते होता है, जहाँ पे बहुत सारे रक्त नलिकाएं होती हैं, इसी के रास्ते सभी पोषक पदार्थ पचे हुए भोजन का अवशोषण हो करके हिपैटिक वेन के रास्ते यकृत में जाता है। एंड नेक्स्ट है पित्त नली यानी बाइल डक्ट। इसी पित्त नली के द्वारा पित्त रस डोडिनम छोटी आंत के पहले भाग डोडिनम में जाकर के भोजन में मिल करके वसा का पाचन करता है। अब हम बात करेंगे दोस्तों यकृत यानी लीवर के कार्य की। तो सबसे पहले बात करूंगी पित्त का निर्माण करता है और वसा का पाचन करता है। तो पित्त का स्राव करता है, पित्त यानी बाइल, यानी पित्त का निर्माण कहाँ पे होता है दोस्तों? यकृत में होता है। और पित्त, पित्त का निर्माण तो यकृत में होता है यानी लीवर में होता है, और इसका निर्माण होकर के स्टोर कहाँ पे होता है? पित्ताशय में यानी गाल ब्लेडर में। और गाल ब्लेडर से पित्ताशय की गाल ब्लेडर की जो नली होती है पित्त नली, वो जाकर के जुड़ी होती है डेडुनम में। कहाँ पे? छोटी आंत के पहले भाग डेडुनम में, जहां पे आमाशय से पचा हुआ भोजन जो होता है, आमाशय से जो भोजन होता है छोटी आंत में प्रवेश करती है, वहीं पर डोडिनम में पित्त नली जुड़ी होती है, जहां पे पित्त गाल ब्लेडर से यानी पित्ताशय से पित्त रस वहां पे पहुंचता है, भोजन में मिलता है, भोजन को में जो वसा होता है उसका पाचन करता है। और वहीं पे अग्नाशय की नली भी जुड़ी होती है, जहां से अग्नाशय से जो एंजाइम्स होते हैं एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन वगैरह वहां पे मिलते हैं और भोजन को पचाते हैं। तो पित्तरस वसा का पाचन करता है, ठीक है। पित्ताशय नली से यह पित्तरस डोडिनम में प्रवेश करता है और भोजन में मिलती है। और पित्तरस का कार्य क्या होता है दोस्तों? पित्तरस भोजन में उपस्थित वसा में घुलनशील विटामिनों के, ई, डी, के का पाचन डोडिनम में करता है और वसा को जल में घुलनशील बनाकर पाचन योग्य बनाती है। इसी क्रिया को इमल्सीकरण कहते हैं। और दोस्तों आंत में उपस्थित एंजाइमों की क्रिया को तीव्र कर देता है अथवा आमाशय से आए भोजन को, यानी आमाशय से आए जो भोजन होता है जिसे काइम कहते हैं, को अम्लीय से क्षारीय बनाता है। यानी आमाशय में एच सी एल से मिलता है, पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज से मिलता है, जहां वह क्षारीय होता है, अम्लीय होता है। यहाँ पर वसा जो है उसको क्षारीय बनाता है छोटी आंत के पहले भाग डेडुनम में। और दोस्तों पित्त रस का जो रंग होता है वह पीला व हल्का हरा रंग का होता है। वह पीला रंग जो है बिलीरुबिन के कारण होता है और हरा रंग बिलीवर्डिन के कारण होता है। एंड दोस्तों और क्या कार्य होता है दोस्तों यकृत का?
ग्लाइकोजन का संचय करता है। जैसे कि दोस्तों, रक्त से प्राप्त ग्लूकोज को एंजाइम क्रिया के द्वारा ग्लाइकोजन में बदल देता है और ग्लाइकोजन यकृत कोशिकाओं में इकट्ठा रहता है और शरीर में जरूरत पड़ने पर ग्लाइकोजन पुनः ग्लूकोज में बदल देता है। ठीक है, शरीर में जरूरत पड़ने पर ग्लाइकोजन को पुनः ग्लूकोज में बदल देता है। इस प्रकार रक्त में ग्लूकोज के स्तर को सामान्य बनाने में सहयोग करता है। जैसा कि दोस्तों, जो ग्लूकोज होता है उसको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके यकृत जो है अपने पास रखा रहता है। जब हमको ऊर्जा की जरूरत पड़ती है तो उसी ग्लाइकोजन को फिर से ग्लूकोज में कन्वर्ट करके हमें ऊर्जा देता है। जैसे कि दोस्तों, यदि हम भूखे रहते हैं या उपवास करते हैं उस टाइम पर हम कैसे जिंदा रहते हैं, जैसा कि जो इसमें स्टोर ग्लाइकोजन होता है उसी से हम उस समय ऊर्जा पाते हैं। वह ग्लाइकोजन ग्लूकोज में परिवर्तित होकर के ऊर्जा देता है। नेक्स्ट कार्य है यकृत का यूरिया का निर्माण करना, और यूरिया का निर्माण ऑर्निथिन चक्र द्वारा होता है। यकृत में ऑर्निथिन चक्र द्वारा यूरिया का निर्माण होता है, ध्यान में रखिएगा। यूरिया का निर्माण जो है यह अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित कर देता है यकृत। जैसा कि अमीनो एसिड छोटी आंत से अवशोषित होकर रक्त द्वारा हिपैटिक वेन के रास्ते यकृत में पहुंचते हैं और यहाँ अमीनो एसिड से नाइट्रोजन जो है अलग हो जाता है तथा उसका अमोनिया अम्ल यूरिया में बदल जाता है। अंत में किडनी रक्त से यूरिया लेकर के रक्त को छान करके पेशाब द्वारा बाहर निकाल देता है यूरिया को। कौन? किडनी यानी वृक्क। और रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? छान, कहाँ पे छनता है रक्त? तो वृक्क में यानी किडनी में। जैसा कि दोस्तों एन एच थ्री यानी कि जो अमोनिया होता है ये जहरीला होता है, टॉक्सिन होता है। अगर यकृत नहीं होता तो अमोनिया पूरे शरीर में फैल जाता और तत्काल मृत्यु हो जाता। यानी कि यकृत क्या करता है? हानिकारक अमोनिया को कम हानिकारक यूरिया में बदलने का काम करता है। इस क्रिया को डिमिनेशन कहते हैं। ठीक है, ध्यान में रखिएगा, हानिकारक अमोनिया को कम हानिकारक यूरिया में बदलने की क्रिया को डिमिनेशन कहते हैं।
दोस्तों, यकृत में कुफर सेल होता है। यह कुफर सेल क्या करता है? जहरीले पदार्थों को भक्षण करने का काम करता है। ध्यान में रखिएगा, कई बार पूछा गया है कि कुफर सेल कहाँ पाया जाता है, तो यकृत में पाया जाता है। यह कुफर सेल क्या करता है? जहरीले पदार्थों को भक्षण करने का काम करता है। दोस्तों, यदि कोई जहर खा के व्यक्ति मरता है तो उसका पोस्टमार्टम के दौरान यकृत का परीक्षण किया जाता है। जैसे कि कोई जहर खा लेता है तो जो कुफर सेल होती है जहरीले पदार्थों को भक्षण करती है, तो यह बहुत ज्यादा मात्रा में हमारे शरीर में पहुंच जाता है तो भक्षण करने में सक्षम नहीं हो पाता, जिससे पूरे शरीर में जहर फैल जाता है और मृत्यु हो जाती है। इसलिए यकृत की जांच की जाती है, यकृत काम करना बंद कर देता है और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो ध्यान में रखिएगा, जहर खाने में व्यक्ति की पोस्टमार्टम जब होता है तो किसका परीक्षण किया जाता है? यकृत का। ठीक है, यकृत का परीक्षण करने पर पता चल जाएगा कि यह किस चीज से मरा है। और नेक्स्ट कार्य क्या है इसका? वसा प्रक्रिया। वसा पे क्या क्रिया करता है? यह वसाओं को, ठीक है, वसाओं को कार्बोनिक अम्ल तथा जल में बदलने में सहायता करता है। जब पित्त लवण के कमी के कारण वसा का अवशोषण घट जाता है तब वह अपचित वसा, यानी कि जो पचा हुआ वसा नहीं है, जो पचा, जो वसा नहीं पचा है उसको मल के द्वारा बाहर निकाल देता है। कहने का तात्पर्य है दोस्तों, जैसे कि जो हमारा पित्त लवण होता है, पित्त रस होता है, वह क्या करता है? वसा का पाचन करता है। अब जब हमारे यकृत में पित्त लवण की कमी हो जाती है तो वसा का पाचन नहीं हो पाता है, बहुत कम हो पाता है। ठीक है, वसा का अवशोषण नहीं हो पाता है। जब अवशोषण नहीं हो पाता है तो जो बिना पचा हुआ वसा है, यानी कि अपचित वसा है, उसको मल के द्वारा बाहर निकाल देता है यकृत। एंड दोस्तों नेक्स्ट कार्य है इसका रक्त की रचना में महत्वपूर्ण कार्य करना। जैसे कि दोस्तों गर्भावस्था में आरबीसी का निर्माण कहाँ पे होता है? यकृत में होता है। और जबकि वयस्क अवस्था में कहाँ होता है? बोन मैरो में होता है। तो गर्भावस्था में आरबीसी का निर्माण कहाँ पे होता है? यकृत में होता है, ये ध्यान में रखिएगा, गर्भावस्था या भ्रूणावस्था में। और आरबीसी का विनाश कहाँ पे होता है दोस्तों? यकृत या प्लीहा में होता है, इसलिए इसको आरबीसी का कब्रिस्तान, कब्रिस्तान भी बोला जाता है। और यकृत में जो भक्षी कोशिकाएं होती हैं, यानी फाइगोसाइटिक सेल जो होती हैं, यह मृत आरबीसी का भक्षण करके आरबीसी में उपस्थित हीमोग्लोबिन का विखंडन करती हैं और इसके फलस्वरूप जो कुफर सेल होता है वह मृत आरबीसी को पित्तरस में बदल देता है। ठीक है, और पित्तरस में बदल देता है। और क्या कार्य है दोस्तों, यह अधिकांश प्लाज्मा प्रोटीन का निर्माण करती है। ठीक है, रक्त में यह यकृत जो है रक्त में अधिकांश प्लाज्मा प्रोटीन का निर्माण करती है, जैसे प्रोथ्रोम्बिन तथा फाइब्रिनोजन प्रोटीन का निर्माण करती है यकृत। ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन व फाइब्रिनोजन दोनों का निर्माण कहाँ पे होता है? यकृत में होता है, जो रक्त जमने में सहायक होता है। ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन दोनों रक्त जमने में सहायक होते हैं। संचय तथा वितरण का कार्य नेक्स्ट क्या है? संचय भी करता है, वितरण करता है। कैसे? यह ग्लाइकोजन, वसा, लोहा, विटामिन ए तथा के का अधिक मात्रा में संचय तथा समय समय पर आवश्यकता अनुसार इसका वितरण भी करते हैं। विटामिन डी का संचय अल्प मात्रा में करता है और विटामिन ए का संश्लेषण अल्प मात्रा में करता है। नेक्स्ट कार्य है शारीरिक ताप का स्थिरीकरण। जैसे कि मेटाबॉलिज्म यानी चय अपचय से संबंधित अनेक रासायनिक क्रियाएं होती हैं, जिसमें यकृत से होकर जाने वाली रक्त का तापमान बढ़ जाता है। इस प्रकार यकृत शरीर के ताप का स्थिर रखने में सहायक होता है। नेक्स्ट कार्य है हिपेरिन का निर्माण करना। यह क्या करता है? हिपेरिन का निर्माण करता है। जैसे रासायनिक पदार्थ हिपेरिन रक्त को तरल अवस्था में रखता है, यह जमने नहीं देता है। ध्यान में रखिएगा, हमारे शरीर के अंदर हिपेरिन जो है रक्त को तरल अवस्था में बनाए रखता है, जमने नहीं देता। यदि रक्त शरीर में जम जाएगा तो हमारी मृत्यु हो जाएगी। तो हमारे शरीर के अंदर हिपेरिन जो है रक्त को तरल अवस्था में बनाए रखता है, जमने नहीं देता। अगर जो ही हमारा कहीं पे शरीर कट जाता है तो रक्त बाहर आ जाता है, तो रक्त जब बाहर आता है यानी वायु के संपर्क में आने पर हिपेरिन जो है उसकी शक्ति खत्म हो जाती है, वो प्रभावहीन हो जाता है। और जो रक्त को जमाने वाले तत्व होते हैं जैसे कि प्रोथ्रोम्बिन, फाइब्रिनोजन, ये एक्टिव हो जाते हैं और रक्त को जमा देते हैं। और हिपेरिन क्या करता है? हमारे शरीर के अंदर तरल अवस्था में बनाए रखता है, ध्यान में रखिएगा। और क्या करता है दोस्तों? यकृत रक्षात्मक क्रियाएं करता है, जैसे कि रसायनों तथा बैक्टीरिया से उत्पन्न कई प्रकार के बीज को नष्ट करता है और विषाक्त पदार्थों को मूत्र द्वारा बाहर निकालता है। ये सभी कार्य होते हैं लीवर के, यकृत के। इतने सारे दोस्तों समझिए, यदि यकृत नहीं होता, लीवर नहीं होता तो हमारा शरीर किसी काम का नहीं है, हमारे शरीर में कोई भी क्रिया नहीं हो सकता। मेन यकृत है।
एंड दोस्तों, लीवर फेल कैसे होता है? कहते हैं कि लीवर फेल हो गया, यानी लीवर का काम करना बंद हो गया। जैसे कि किसी वजह से लीवर कमजोर होता है तो बाइल जूस का निर्माण नहीं हो पाता है, यानी पित्तरस का निर्माण नहीं होता है, और यानी कि बहुत कम होता है। अतः जो वसा का पाचन करता है जल में घुलनशील बना करके, वसा में जो घुलनशील विटामिन है उन सबको जल में घुलनशील बना करके वसा का पाचन करता है, वो नहीं हो पाता है, अतः इमल्सिफिकेशन नहीं हो पाता है। अतः बिलीरुबिन नहीं बनेगा या कम बनेगा तो फैट नहीं पचेगा, यानी वसा नहीं पचेगा, इसी को लीवर फेल कहते हैं। ठीक है, यानी कि बिलीरुबिन के कम बनने और ज्यादा बनने दोनों ही स्थितियों में लीवर फेल होता है। तो दोस्तों हमने जाना कि लीवर का क्या-क्या कार्य है। देखिए, यदि यह लीवर नहीं होता तो कुछ भी नहीं होता। ठीक है, लीवर इतने सारे वर्क करता है। तो दोस्तों हमने लीवर के बारे में जाना। आई होप कि दोस्तों आपको लीवर के बारे में सभी जानकारी आ गई होंगी। अब आप कोई भी क्वेश्चंस को अच्छे से समझ के आंसर देंगे। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके और डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियोज बना सकूं। दोस्तों आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए इसको भी आप बता सकते हैं। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पैंक्रियाज यानी कि अग्नाशय पे होगा। एंड दोस्तों जितने भी टॉपिक अभी बचे हुए हैं Physical Education कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड, वो सभी टॉपिक स्टेप बाय स्टेप पूरा होंगे। बस आप मेरे चैनल पे बने रहिए और सभी टॉपिक आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों यदि आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।